Welcome back to my channel Crypto Minders. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं coinswitch Kuber app के बारे में। पर अकाउंट बनाने का प्रोसेस क्या है, KYC वेरीफाई कैसे करना है, बैंक अकाउंट को कैसे ऐड करना है एंड फंड deposit कैसे करने हैं। ये वीडियो एक कंप्लीट ट्यूटोरियल वीडियो होने वाला है, इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखें। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं जल्दी से हमारा वीडियो। सबसे पहले बात करते हैं Coinswitch एक्सचेंज की। Coinswitch एक Crypto एक्सचेंज प्लेटफॉर्म है जहां पर 100 से भी ज़्यादा Crypto लिस्टेड हैं और आप इनमें ट्रेडिंग एंड investing कर सकते हैं। इसके साथ साथ आपको इस एक्सचेंज पर कोई ब्रोकरेज फीस नहीं देनी होती है, unlike WazirX and other crypto exchanges. और मिनिमम हंड्रेड रुपीज़ से भी आप इसमें investing स्टार्ट कर सकते हैं। Coinswitch एक्सचेंज वजीरएक्स के बाद सबसे पॉपुलर Crypto एक्सचेंज है इंडिया में। नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक पर क्लिक करके आप इसकी ऐप इंस्टॉल कर सकते हैं। ये ऐप आपको गूगल प्ले स्टोर और आईफोन के स्टोर में मिल जाएगी। आफ्टर इंस्टॉल ऐप को ओपन करने के बाद आपको सिंपली अपना फ़ोन नंबर ऐड करना है। उसके बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा जिसे आपको यहाँ पर फिल करना है और फिर से एरो पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको एक 4 नंबर का पिन सेटअप करना है और उसे फिर से कंफर्म करना है और लीजिए आपका अकाउंट क्रिएट हो गया है Coinswitch एक्सचेंज पर। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है दोस्तों। इसके बाद आपको कुछ ऐसा सिंपल सा इंटरफेस देखने को मिलता है। नीचे हमें 5 टैब देखने को मिलते हैं। फर्स्ट टैब है होम का, सेकंड है पोर्टफोलियो का, जहां से आप अपने पोर्टफोलियो की टोटल वैल्यू देख सकते हैं। थर्ड टैब है रिवॉर्ड से रिलेटेड। फोर्थ टैब है मार्केट का, जहां पर आपको Coinswitch पर लिस्टेड सभी क्रिप्टोज को देख सकते हैं। फिफ्थ एंड लास्ट टैब है प्रोफाइल का, जहां पर आपको अपने अकाउंट से रिलेटेड सेटिंग देखने को मिलती है। प्रोफाइल में हमें फर्स्ट ऑप्शन मिलता है वेरिफिकेशन का, सेकंड ऑप्शन है Bank Details का। सबसे पहले हमें KYC verification करना है। उसके लिए आपको फर्स्ट ऑप्शन यूज़र वेरिफिकेशन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस हमारे सामने आएगा। इसमें हमें basic verification, PAN card verification and identity card verification करना है। सबसे पहले हमें बेसिक वेरिफिकेशन पर क्लिक करना है। तो कुछ इस तरह से न्यू पेज हमारे सामने आएगा। यहाँ पर हमने पैन नंबर, अपना full name, date of birth and last में ईमेल को एंटर करना है एंड वेरीफाई बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके ईमेल पर एक ओटीपी आएगा जिसे आपको यहाँ पर एंटर करना है एंड एरो बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका बेसिक वेरिफिकेशन सक्सेसफुल लिखा हुआ आएगा एंड नेक्स्ट पर हमें क्लिक करना है। उसके बाद हमें second step PAN card verification पर क्लिक करना है।
उसके बाद आपको पैन कार्ड के फ्रंट साइड और बैक साइड का फ़ोटो अपलोड करना है, जिसके लिए आपको इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं कैसे आपको फ़ोटोज़ को क्लिक करना है। अपलोड करने के बाद आपको सबमिट करना है एंड लास्ट स्टेप में आपको आइडेंटिटी कार्ड वेरिफिकेशन पर क्लिक करना है, जहां पर आपको तीन ऑप्शन में से कोई एक डॉक्यूमेंट को चूज़ करना है, Aadhaar card, passport and voter ID card. आप अपने अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हो। मैं आधार कार्ड चूज़ करूंगा। उसके बाद आपको फिर से इंस्ट्रक्शन मिलेंगे कैसे आपको अपने आधार कार्ड की फ़ोटो को क्लिक करना है। पहले आपको फ्रंट साइड का फ़ोटो क्लिक करना है एंड अपलोड करना है, देन बैक साइड का फ़ोटो लेना है एंड अपलोड करना है और लास्ट में आपको अपना एक सेल्फी फ़ोटो क्लिक करना है। इस प्रोसेस के बाद KYC verification complete हो जाता है। इसका कंफर्मेशन आपको अपनी प्रोफाइल में पिक्चर के साइड में टिक मार्क से मिल जाएगा। KYC verification के बाद अब आपको बैंक डिटेल्स को ऐड करना है फंड्स ऐड एंड विड्रॉल के लिए। उसके लिए हमें बैंक डिटेल्स पर क्लिक करना है। बैंक डिटेल्स ऐड करने से पहले अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फर्स्ट ऑप्शन हमें बैंक अकाउंट ऐड करने का मिलेगा। उसके बाद हमें बैंक अकाउंट नंबर को री एंटर करना है एंड लास्ट में आईएफएससी कोड को एंटर करना है और अकाउंट टाइप सिलेक्ट करना है एंड सबमिट बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपने अपना पिन यहाँ एंटर करना है और आपके ईमेल एड्रेस पर एक ओटीपी आएगा जिसे आपने यहाँ पर एंटर करना है। एंटर करने के बाद आपको एरो पर क्लिक करना है और आपका बैंक अकाउंट सक्सेसफुली ऐड हो जाएगा। इसके बाद आप फंड deposit और विड्रॉल करोगे वो भी इसी अकाउंट से। आप जानते हैं फंड deposit कैसे करना है। इसके लिए हमें पोर्टफोलियो में क्लिक करना है जिसमें deposit आईएनआर का ऑप्शन आपको दिखेगा। इसके अलावा होम पेज पर भी हमें deposit आईएनआर का ऑप्शन मिलेगा। Deposit आईएनआर पे क्लिक करने के बाद हमें जितने फंड्स को ऐड करना है वो डालना है एंड deposit पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज पर हमें दो ऑप्शन मिलते हैं, UPI and bank account transfer. UPI में हमें गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम, भीम ऐप जैसे कई सारे ऑप्शन मिलते हैं एंड बैंक अकाउंट में हमें NEFT, RTGS, IMPS का ऑप्शन मिलता है। आप दोनों में से कोई भी ऑप्शन को चूज़ कर सकते हो और फंड्स को deposit कर सकते हो। फंड deposit होने के बाद हमें इसमें ट्रेडिंग एंड investing स्टार्ट करनी है। उसके लिए हमें मार्केट वाले टैब पर क्लिक करना है और आपको सभी लिस्टेड क्रिप्टोज वहाँ मिल जाएगी। आप जिसमें चाहो ट्रेडिंग कर सकते हो। सपोज़ आपको बिटकॉइन बाय करना है तो आप बिटकॉइन पे क्लिक करिए। लाइक हज़ार रुपये का बिटकॉइन अगर हमें ख़रीदना है तो हमें हज़ार रुपये डालना है और उसके बाद हमें प्रीव्यू पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज में हमें शो होगा कि हज़ार रुपये में आपको कितना बिटकॉइन मिलेगा।
उसके बाद नीचे बाय नाउ पर क्लिक करके हम बिटकॉइन को खरीद सकते हैं। बाय करने के बाद वो हमें हमारे पोर्टफोलियो में शो हो जाएगा। ये था दोस्तों कंप्लीट प्रोसेस Coinswitch पर अकाउंट बनाने का, KYC verification का, बैंक डिटेल्स ऐड करने का, ट्रेडिंग करने का एंड फंड्स deposit का। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए एंड आपकी कोई क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके शेयर कर सकते हैं। एंड लास्ट, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। Thank you, जय हिंद।